Everyone, welcome to the channel EngineersPro। और आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं chapter 4 quadratic equation exercise 4.1 question number 2 का Solution. क्वेश्चन 2 का थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लीजिए। रोहन की माँ उसे 26 वर्ष बड़ी है, उनकी आयु का गुणनफल अब से 3 वर्ष पश्चात 3 इयर्स लेटर 360 हो जाएगी। मतलब रोहन और उसकी माँ के एज का मल्टीप्लिकेशन 3 इयर्स लेटर 360 है। हमें रोहन की वर्तमान आयु ज्ञात करनी है। तो आप सिंपली रोहन्स का एज मान लीजिए, प्रेजेंट एज, रोहन्स एज क्या हो गया, एक्स, एक्स ईयर, ठीक है। और उसकी मदर्स का क्या हो जाएगा, रोहन्स मदर उस 26 वर्ष बड़ी है, 26, तो एक्स प्लस 26 ईयर्स, ठीक है। अब क्या कह रहा है, उनकी एज का मल्टीप्लिकेशन, आयु का गुणनफल अब से 3 वर्ष पश्चात, तो 3 इयर्स लेटर दोनों का एज क्या हो जाएगा, 3 इयर्स लेटर रोहन का एज क्या हो जाएगा, एक्स और 3 वर्ष ऐड कर दीजिए, एक्स प्लस 3, और उसकी मदर का क्या हो जाएगा, इसमें एक्स प्लस 26 में भी आपको प्लस 3 ऐड कर देना है, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस 29। अब क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, दोनों का एज का मल्टीप्लिकेशन 3 वर्ष पश्चात 360 है, तो 3 इयर्स लेटर दोनों का एज क्या क्या है, x plus 3 into x plus 29 equals to 360। यही आपको क्वेश्चन कह रहा है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए और आंसर आपका आ जाएगा। पहले x से करते हैं तो x square plus three x plus twenty nine x, अब ट्वेंटी नाइन से करेंगे और उनतीस दिया सतासी, eighty seven equals to three sixty.
अब ऐड कर दीजिए एक्स स्क्वायर थ्री एक्स और ट्वेंटी नाइन एक्स क्या हो जाएगा plus thirty two x plus eighty six eighty seven और थ्री सिक्सटी को इस साइड ले आइए तो minus three sixty equals to zero और थ्री सिक्सटी में एट्टी सेवन माइनस कर दीजिए, दस में से सात गया तीन, पाँच सात दो, दो सौ तिहत्तर। ठीक है, तो आ गया x square plus thirty two x minus two seventy three equals to zero. ये Quadratic equation आपका ज्ञात हो गया और ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, एक रेलगाड़ी, एक ट्रेन छः सौ चार सौ अस्सी किलोमीटर जो है बोल रहा है दूरी समान चाल से तय करती है। यदि इसकी चाल एट किलोमीटर पर आवर कम होती तो उस दूरी को तय करने में थ्री आवर्स अधिक लगते। रेलगाड़ी की चाल ज्ञात करें। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, स्पीड मान लीजिए ट्रेन की स्पीड क्या है एक्स किलोमीटर पर आवर। अब उसको 480 जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस कितना है 480 किलोमीटर, क्लियर है। और एक फॉर्मूला आप लोग को पता है S equals to V T, दूरी बराबर चाल गुना समय। तो यहाँ टी बराबर क्या हो जाएगा एस बाई वी, दूरी बटा चाल। तो हमको टाइम ही निकालना है, तो टाइम क्या हो जाएगा 480 एस बाई वी। तो एस क्या है दूरी 480 और वी क्या है स्पीड एक्स, इतना टाइम लगेगा। अब कह रहा है कि उसकी जो चाल है वो 8 किलोमीटर पर आवर कम होती, तो अब स्पीड क्या कह रहा है कितनी है, स्पीड है x minus eight kilometre per hour और टाइम उसको कितना लगेगा, तीन घंटे अधिक लगेंगे, तो टाइम कितना लगेगा, नॉर्मल टाइम इतना था और इससे तीन घंटे अधिक लगेंगे, चार सौ अस्सी बटा एक्स प्लस थ्री, यही आपको टाइम कह रहा है आवर। जो नॉर्मल स्पीड से टाइम लगता था उससे तीन घंटे अधिक लगेंगे, तब जब स्पीड आठ किलोमीटर पर आवर कम हो रहेगी तो टाइम तीन घंटे अधिक लगेंगे। अब इसी को आपको सिंप्लीफाई करना है, तो सिंप्लीफाई कैसे कर लेंगे, अब देखिए जो फॉर्मूला मैंने पहले बताया है S equals to V T. तो अब स्पीड क्या है, जो डिस्टेंस है वो क्या है, 480 इक्वल्स टू स्पीड। स्पीड आपका क्या है, x minus eight into time कितना लगा, 480 बाय एक्स प्लस थ्री। इसी को सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका Quadratic equation आ जाएगा। चलिए इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। एक्स माइनस एट और यहाँ एक्स एल सी एम ले लीजिए तो क्या आ जाएगा, 480 प्लस थ्री एक्स और एक्स इस साइड आ जाएगा, एक्स तो पूरे के बटे में है तो इस साइड आ जाएगा, तो 480 एक्स इक्वल्स टू, अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेना है, x minus eight into four eighty plus three x. अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, four eighty x equals to four eighty x minus eight into four eighty plus three x square minus eight into three x. Clear है? आप आराम से करिए, प्लस माइनस में कंफ्यूजन नहीं रखना है। देखिए 480 दोनों तरफ हो जाएगा कैंसिल, तो ये आ गया इधर जीरो इक्वल्स टू माइनस, अब इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए तो जीरो अठी अठी चौंसठ का चार, हाथ बाकी छः, आठ चौक बत्तीस और छः अड़तीस, प्लस थ्री एक्स स्क्वायर और आठ त्रिक चौबीस, ट्वेंटी फोर एक्स। अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लीजिए, तो आ गया three x square minus twenty four x minus अड़तीस सौ चालीस इक्वल्स टू जीरो। तो ये आपका Quadratic equation ज्ञात हो गया। तो यहाँ हो गया Solution कंप्लीट। तो कैसा लगा Solution कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.